एक कॉफी पीने चले हम, एक चाय पीने चले हम, मॉकटेल भी पीने चले हम, chai kulhad baar, chai kulhad baar.
दोस्तों आज मैं आपसे बात करने वाला हूं चाय कुल्हड़ बार की फ्रेंचाइजी के बारे में, ckb की फ्रेंचाइजी के बारे में। दोस्तों एक प्रीमियम टी ब्रांड है जो आपको सबसे कम इन्वेस्टमेंट में एक बढ़िया फ्रेंचाइजी अपॉर्चुनिटी दे रहा है टी Cafe की। जब आप एक बढ़िया टी Cafe खोलने की सोचते हो तो आपके दिमाग में क्या जाता है, कितना इन्वेस्टमेंट आएगा। अगर मैं नॉर्मली बात करूं कि जो मार्केट में ब्रांड अवेलेबल हैं वहां पर आपको कम से कम 10 लाख से लेकर 15 लाख रुपए तक का इन्वेस्टमेंट जाता है। और समटाइम्स कई सारे ब्रांड तो 20 लाख, 25 लाख, 30 लाख रुपए तक के इन्वेस्टमेंट सिर्फ टी Cafe की फ्रेंचाइजी में आपके लिए लेकर जाते हैं दोस्तों। लेकिन आज मैं जो आपको ब्रांड बता रहा हूं चाय कुल्हड़ बार ckb, ये आपको सिर्फ और सिर्फ 3.99 लाख रुपीस में कंप्लीट टी ब्रांड की फ्रेंचाइजी दे रहा है। जी हां दोस्तों, और इसके बारे में पहले भी मेरे चैनल पर एक वीडियो आया था और आज मैं आपको बहुत ही एक्सक्लूसिव बातें बताने वाला हूं आपको इस ब्रांड के बारे में। तो ये वीडियो पूरा देखिएगा ध्यान से, और अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो दोस्तों आइए जानते हैं क्या खास है चाय कुल्हड़ बार की फ्रेंचाइजी में। दोस्तों सबसे पहली बात, चाय कुल्हड़ बार जो आपको सिर्फ और सिर्फ 3.99 लाख से शुरू हो जाता है टी Cafe की फ्रेंचाइजी। इसमें आपको मल्टीपल वैरायटी ऑफ मेन्यूज मिलते हैं। जैसे कि अगर मैं बात करूं तो चाय तो है ही इसमें, चाय के अलावा आपको कॉफी भी मिलेगी, cold coffee, mocktail, milk shakes और भी कई सारे ऐसे आइटम मिलेंगे। और सबसे खास बात अगर मैं बात करूं कि क्या यूएसपी है चाय कुल्हड़ बार की, तो ये आपको जो टी बनाने की विधि देते हैं, जो आपको टी बनाने की एसओपी लेकर आए हैं, बहुत ही इजी एसओपी है। ये आपको पाउच में कंप्लीट रेसिपी देते हैं, जिसको कि आप
मिल्क में ckb का रेडीमेड पाउच काटो, घोलो और पिलाओ।
एक बेहतरीन क्वालिटी की चाय जो हर समय एक जैसा टेस्ट देगी। और इससे फायदा क्या होगा, आपको कोई स्किल्ड लेबर की जरूरत नहीं होगी। एक नॉर्मल बच्चा जिसको बहुत ज्यादा कुकिंग की नॉलेज नहीं भी है, जिसको बेहतरीन चाय बनानी नहीं भी आती है, इनकी एसओपी की वजह से आपको एक ही जैसी क्वालिटी की चाय हर बार लोगों को पिलाने को मिलेगी। और अगर कभी आपका शेफ छोड़कर चला भी जाता है, अब नया आप कोई एम्प्लॉय लेकर आते हैं, उस समय भी आपके टेस्ट में फर्क नहीं आता, आप एक जैसा टेस्ट हर आउटलेट पर दे पाते हैं इनकी खोलो खोलो और पिलाओ वाली रेसिपी की वजह से। इसके अलावा जो मैं अगर इनकी यूएसपी की बात करूं तो इन्वेस्टमेंट यूएसपी है, इनकी क्वालिटी यूएसपी है। जब आप इनकी फ्रेंचाइजी लेते हैं जो 3.99 लाख से शुरू होती है, अगर आपका बिज़नेस चल निकलता है और आपको लगता है कि आपको मेन्यू बढ़ाने हैं, जैसे कि आपको अपने मेन्यू में पिज्जा ऐड करना है, बर्गर ऐड करना है, या फिर आपको मैगी या कोई भी वैरायटी ऐड करनी है, तो कंपनी आपको ना कि आपको सिर्फ स्टार्टिंग में ट्रेनिंग देती है, मैं आगे बताऊंगा आपको ट्रेनिंग के बारे में, बल्कि मेन्यू ऐड करने पर भी ट्रेनिंग देती है, जिससे कि आपकी इनकम बढ़ जाए। जी हाँ दोस्तों, आप अभी एग्जिस्टिंग जो इनके बेवरेजेस वाले मेन्यू है उससे तो एक इनकम कमा ही रहे हैं, लेकिन आपके पास जब ग्राहक आ जाता है, रेगुलर कस्टमर आपके बन जाते हैं और आपको लगता है कि कुछ साथ साथ फास्ट फूड भी ऐड कर लिया जाए, तो फास्ट फूड ऐड करने में भी कंपनी आपको सपोर्ट करेगी, ट्रेनिंग देगी। जी हाँ फ्रेंड्स, ये सबसे बड़ा फायदा है ckb का। और जो ट्रेनिंग मॉड्यूल है, स्टार्टिंग में जब आप स्टार्ट करते हैं तो आपके दो एम्प्लॉइज को सात दिन तक की पूरी ट्रेनिंग ckb की तरफ से मिलती है। इसके अलावा एक जो बड़ी यूएसपी है franchise लेने वालों के लिए वो क्या है, जब भी आप franchise लेते हैं तो हर महीने जो आपको रॉयल्टी पे करनी पड़ती है वो आपके प्रॉफिट में से जाती है। ckb आपसे कोई भी रॉयल्टी चार्ज नहीं करता है। और जो आपसे फीस ले रहा है, जो franchise फीस मैं आगे बताने वाला हूं, इनका बाइफर्केशन 3.99 लाख का और अलग मॉडल भी बताऊंगा, तो इसमें भी वन टाइम फीस है, आपको लाइफ टाइम दोबारा फीस पे नहीं करनी है। मतलब वन टाइम फीस में आपको लाइफ टाइम के लिए franchise मिल रही है और साथ ही साथ आपको कोई रॉयल्टी नहीं पे करनी है। एक ब्रांड नेम मिल रहा है, आपको ट्रेनिंग मिल रही है, सपोर्ट मिल रहा है, इनकी यूएसपीज मिल रही हैं और सारी एसओपीज मिल रही हैं, ताकि कि आप आसानी से ग्रो कर सके और एक अच्छा प्रॉफिट मार्जिन अर्न कर सके। तो दोस्तों जानना चाहेंगे franchise मॉडल्स के बारे में, किस तरीके से आप ckb की franchise ले सकते हैं, किस तरीके से आपको कम इन्वेस्टमेंट में franchise देकर भी हेल्प कर रहे हैं आपके इनकम बनाने में। तो आइए जानते हैं किस किस तरीके से आप जुड़ सकते हैं चाय कुल्हड़ बार के साथ। सबसे पहला जो इनका मॉडल है, जो मैंने आपको बताया कि इनकी जो स्टार्टिंग रेंज है 3.99 लैक्स की। जी हाँ दोस्तों, 3.99 लाख में आपको क्या मिलने वाला है? क्या ये सिर्फ franchise फीस है या फिर इसमें आपको कुछ प्रोडक्ट्स भी मिलेंगे? आइए जानते हैं कि इनका ब्रेकअप क्या है। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा 3.99 लाख में आपको कंप्लीट बिज़नेस स्टार्ट होके मिल रहा है। इसमें प्रॉपर्टी का खर्चा हम हटा देते हैं। इसके अलावा आपको क्या-क्या मिलेगा जानिए। सेटअप कॉस्ट, मतलब आपके बिज़नेस को सेटअप करने का जो खर्चा आएगा वो इसमें इंक्लूड है एक लाख चालीस हजार रुपए का। इसमें स्टार्टिंग में जो आपको मशीनरी और क्रॉकरी मिलेगी वो इंक्लूड है सिक्सटी सिक्स थाउजेंड रुपीज की। मतलब कि स्टार्टिंग में आपको चाय, कॉफी, मॉकटेल्स और मिल्क शेक्स बनाने के लिए जो मशीनरीज की रिक्वायरमेंट होंगी वो आपको मिलेंगी। इनकी जो वैल्यू होगी सिक्सटी सिक्स थाउजेंड रुपीज की होगी। साथ ही साथ आपको अट्ठाईस हजार रुपए का रॉ मटेरियल भी मिलेगा। वन टाइम ऐसा नहीं है कि इसमें रॉ मटेरियल नहीं है, इसमें रॉ मटेरियल भी है। आपको जो स्टार्टिंग में ट्रेनिंग दी जाती है, जो सात दिन की ट्रेनिंग आपको मिलती है दो लोगों को, उसकी कॉस्ट पंद्रह हजार रुपए कंपनी की इसी में इंक्लूड है, अलग से कुछ पे नहीं करना आपको। साथ ही साथ जो franchise फीस है वो डेढ़ लाख रुपए। अगर आप इसको टोटल करेंगे तो 3.99 लाख रुपीस आता है। इसमें जीएसटी एक्स्ट्रा रहेगा जो गवर्नमेंट को देना है। आपको एरिया की जो रिक्वायरमेंट है 100 स्क्वायर फीट से 150 स्क्वायर फीट में आप इस बिज़नेस मॉडल को शुरू कर सकते हैं। मात्र 3.99 लाख प्लस जीएसटी में आप आसानी से ckb का प्रीमियम मॉडल ले सकते हैं और अपने बिज़नेस की शुरुआत कर सकते हैं। प्रॉफिट मार्जिन की बात मैं बाद में करूंगा, आइए पहले जान लेते हैं कि अगर आप थोड़ी ज़्यादा स्पेस में खोलना चाहते हो, अगर आपको क्योस्क स्टार्ट करना चाहते हो तो क्या इन्वेस्टमेंट आएगी? क्योस्क मॉडल के लिए जो आपकी एरिया रिक्वायरमेंट रहेगी वो एरिया रिक्वायरमेंट रहेगी डेढ़ सौ से दो सौ स्क्वायर फीट, और यहाँ पर आपको स्टार्टिंग में ही कुछ फास्ट फूड वैरायटी ऐड हो जाएगी। आप स्टार्टिंग से अपने कस्टमर को बेवरेज के साथ साथ कुछ फूड भी ऑफर कर पाओगे। इसमें आउटलेट का सेटअप जो हमने वहां पर एक लाख चालीस हजार बताया था वो एक लाख उनसठ हजार रुपये हो जाएगा। मशीनरी एंड क्रॉकरी, क्योंकि आपकी कुछ प्रोडक्ट आइटम बढ़ेंगी तो ये आप यहां पर आपको इसकी कॉस्टिंग बढ़ेगी, एक लाख दो हजार रुपये हो जाएगी। रॉ मटेरियल भी आपको एक्स्ट्रा मिलेगा, आपको पचहत्तर हजार रुपये का रॉ मटेरियल मिलेगा। ब्रांडिंग एंड मार्केटिंग कंपनी आपकी करती है ताकि आपको पहले से कुछ कस्टमर मिल जाए। नाइन्टी फाइव थाउजेंड रुपीज इसकी कॉस्ट रहती है। यहां पर आपको ट्रेनिंग भी एक्स्ट्रा देनी पड़ती है, तो thirty thousand rupees training cost है। और जो फ्रेंचाइजी फीस है इसकी है सर दो लाख रुपए। ये जो टोटल आप करेंगे तो इसका जो टोटल आएगा six lakh sixty one thousand four hundred rupees, जैसे कि मैं आपको स्क्रीन पर दिखा रहा हूं। छह लाख इकसठ हजार रुपए में आपको चाय कुल्हड़ बार का क्योस्क मॉडल मिल जाएगा डेढ़ सौ से दो सौ स्क्वायर फीट में। अगर आप इसके अलावा कैफे मॉडल पर जाना चाहते हो तो कैफे मॉडल में आपकी स्पेस बढ़ेगी, स्पेस के हिसाब से आपका इन्वेस्टमेंट बढ़ेगा, सेटअप कॉस्ट भी बढ़ेगा, सेटअप कॉस्ट के अलावा मशीनरी कॉस्ट भी बढ़ेगी, आपको इक्विपमेंट भी एक्स्ट्रा चाहिएंगे, आपको रॉ मटेरियल भी एक्स्ट्रा चाहिएगा। फ्रेंचाइजी फीस सेम रहेगी दो लाख रुपए ही। आपका इसमें जो इन्वेस्टमेंट आएगा सवा आठ लाख, मतलब जो कंपनी कहती है आठ लाख चौंतीस हजार, ये और भी बढ़ सकता है आपके एरिया के हिसाब से। कितना बड़ा आप कैफे स्टार्ट कर रहे हैं, आपका इंटीरियर कॉस्ट बढ़ेगी। आप जितना बड़ा शुरू करेंगे उतना आपका इन्वेस्टमेंट बढ़ेगा। लेकिन आप 200 से 300 स्क्वायर फीट में आठ लाख चौंतीस हजार रुपए में चाय कुल्हड़ बार की फ्रेंचाइजी ले सकते हैं कंप्लीट सेटअप के साथ। जी हाँ दोस्तों, ये तीन अलग अलग मॉडल हैं। दोस्तों इन तीन मॉडल के अलावा एक और मॉडल है कंपनी का, वो मॉडल है ऑन व्हील्स। जी हाँ दोस्तों, आपने मील्स ऑन व्हील्स सुना होगा, आपने कई बार एटीएम देखा होगा, एटीएम कार में बना हुआ होता है, और आपने बहुत जगह वेगन्स के ऊपर फूड देखा होगा। इस, इसका एक अलग ही कॉन्सेप्ट है, इसमें आपको एक अलग तरीके से आपकी विजिबिलिटी बनकर आती है। तो आपको chai kulhad bar on wheels भी मिलने वाला है। इसमें आपको जो कॉस्टिंग आती है थोड़ी सी बढ़ जाती है, क्योंकि प्रॉपर एक व्हीकल की कॉस्ट हो जाती है, उस व्हीकल को आपको बनाने की कॉस्ट चली जाती है, उस व्हीकल को बनाने की कॉस्ट के अलावा उसके अंदर मशीनरी, इक्विपमेंट, मार्केटिंग, ये सारी कॉस्ट ऐड हो जाती है। फ्रेंचाइजी फीस सेम है, जो पहले वाला मॉडल है 399 वाला, उसमें आपकी डेढ़ लाख रुपए है। बाकी सब मॉडल में कंपनी आपसे सिर्फ और सिर्फ दो लाख रुपए फ्रेंचाइजी फीस ले रही है, जीएसटी सब में एक्स्ट्रा आपको पे करना है। जो आपका ऑन व्हील्स वाला मॉडल है, ये कंप्लीट मॉडल स्टार्ट करके आपको सिर्फ nine lakh seventy nine thousand rupees, मैं ये कहूंगा कि दस लाख रुपए के आसपास में मिल जाता है। जीएसटी आपको अलग से पे करना है। दोस्तों ये चार अलग अलग बिजनेस मॉडल है जिसमें कि आप आसानी से जुड़ सकते हैं चाय कुल्हड़ बार के साथ। ये तो आपकी इन्वेस्टमेंट हो गई। अब यहां पर आपके खर्चे क्या होंगे दोस्तों? खर्चे जो नॉर्मली सब जगह होते हैं, आपका रेंटल होगा ही होगा, लेकिन चूंकि आप 100, 150, 200 स्क्वायर फीट में स्टार्ट कर सकते हैं तो रेंटल भी आपका इफेक्टिवली कम होगा। दूसरा, यहाँ पर काटो घोलो और पिलाओ ये मॉडल है, तो आपको हाईली एक्सपीरियंस शेफ नहीं चाहिए, आपको आ, सेमी स्किल शेफ से भी काम चल जाएगा, तो सस्ते में आपको शेफ मिल जाएंगे। बिजली का बिल तो आपको आना ही आना है, तो ये आपके बेसिक खर्चे हैं। अगर मैं बात करूं कि प्रॉफिटेबिलिटी की, तो 55-60% का आपका प्रॉफिटेबिलिटी रहती है यहाँ पर ग्रॉस प्रॉफिट। इस अब जो भी सेल्स आती है उस सेल्स में से आप ग्रॉस प्रॉफिट निकाल लीजिए। सपोज करिए 3 लाख की सेल आती है, 3 लाख का आप 60% निकालिए तो 1,80,000 रुपया ग्रॉस प्रॉफिट हुआ। इसमें से आपको रेंट माइनस करना है। आप जो भी मॉडल ले रहे हो उस मॉडल के हिसाब से 2 लड़के 3 लड़के जो आपके रहने वाले हैं उनकी सैलरी माइनस करनी है और उसके अलावा बिजली बिल आपको माइनस करना है। उसके बाद भी आप आसानी से 60,000 रुपये से लेकर लाख रुपए तक कमा सकते हो चाय कुल्हड़ बार की फ्रेंचाइजी लेकर। दो, ये प्रॉफिटेबिलिटी कभी भी फिक्स नहीं होती है, सेल्स के ऊपर डिपेंडेंट होती है और स्टार्टिंग के कुछ महीने हो सकता है कि आपको वर्किंग कैपिटल अपने घर से भी लगानी पड़े, क्योंकि कोई भी बिज़नेस जरूरी नहीं कि पहले महीने से ही प्रॉफिटेबल हो जाए। आपको मार्केटिंग आपको करनी पड़ती है, आपको ब्रांडिंग करनी पड़ती है, आपको अपने एरिया में प्रमोशन करनी पड़ती है। इन सब चीज़ों के लिए भी कंपनी आपको गाइड करती है कि किस तरीके से आप लोगों तक पहुंचे, किस तरीके से आप अपनी क्वालिटी को लोगों को बताएं और अपने लिए एक परमानेंट ग्राहक बनाएं। हर चीज़ की ट्रेनिंग आपको कंपनी की तरफ से मिलती है। तो दोस्तों ये यूएसपी है चाय कुल्हड़ बार की। अगर आप इनके प्रीमियम मॉडल, क्योस्क मॉडल या कैफे मॉडल में जाएंगे तो आपको रेंटल देना है, लेकिन आप जब ऑन व्हील्स मॉडल पर जाएंगे तो वो रेंटल भी आपका बच सकता है अगर आप कोई सही जगह जुगाड़ कर ले। तो दोस्तों यहाँ पर कंपनी हर तरीके से अपनी फ्रेंचाइजी के लिए काम करती है कि उनका प्रॉफिट कैसे बढ़ाया जाए, उनके लिए ईज ऑफ बिज़नेस कैसे किया जाए ताकि आपको कोई परेशानी ना हो बिज़नेस करने में। प्रॉफिट थोड़ा कम या ज़्यादा हो लेकिन आपको काम करने में आसानी रहे, ताकि आप एक कैफे से दूसरा कैफे और दूसरे कैफे से तीसरा कैफे बना सके, अपने बिज़नेस को मल्टीप्लाई कर सके, अपने प्रॉफिट को मल्टीप्लाई कर सके।
दोस्तों जो फ्रेंचाइजी ऑफर है जो आपको बहुत ही कम प्राइस में मिल रहा है, ये सिर्फ और सिर्फ पहली 25 फ्रेंचाइजी के लिए है और फ्यूचर में इनके फ्रेंचाइजी फीस इंक्रीज हो जाएंगे, तो अभी आप फायदा उठाएं।
तो दोस्तों चाय कुल्हड़ बार अलग अलग मॉडल्स के साथ, अलग अलग बिज़नेस के साथ आपको एक अपॉर्चुनिटी दे रहा है। अगर आप इस अपॉर्चुनिटी के बारे में अधिक और जानना चाहते हैं तो आप स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे कॉल कर सकते हैं। आप बातचीत करिए, आप इनके आउटलेट को विजिट करिए, आप इनके प्रोडक्ट को टेस्ट करिए और उसके बाद अगर आपको लगता है कि हाँ ये बिज़नेस मैं कर सकता हूँ तो आप इस बिज़नेस के लिए नीचे दिए गए नंबर पर कॉल कर सकते हैं। आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए डिटेल्स पर जाकर इनसे मिल सकते हैं और फॉर्म फिलअप कर सकते हैं और उसके बाद अपने लिए बिज़नेस शुरू कर सकते हैं। दोस्तों ऐसे ही बिज़नेस अपॉर्चुनिटीज़ मैं लगातार लेकर आता हूं franchise batao चैनल पर। दो हम आपको जानकारी देते हैं, हम किसी भी बिज़नेस को करने के लिए आपको फोर्स नहीं करते हैं, डिसीजन आपका रहता है, जानकारी हम देते हैं। आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा, आज के बिज़नेस की जानकारी आपको कैसे लगी, आप मुझे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा और कौन सा वो बिज़नेस है जिसके बारे में आप आगे हमसे जानना चाहते हैं वो भी आप कमेंट्स बॉक्स में कमेंट करके बताइए। मैं आपके लिए ऐसे ही वीडियो लेकर आऊंगा। मैं हूं आपका बिज़नेस दोस्त ashish aggarwal. जय हिंद, जय भारत।